Welcome to Exam Vivechna. तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप सभी का आभार व्यक्त करना चाहूँगा, आपने जो पिछली वीडियो था उसके टारगेट को कंप्लीट कर लिया था। तो उस वीडियो के टारगेट को रखा था हमने पचास लाइक का, आपने बहुत ही जल्दी उस टारगेट को कंप्लीट कर दिया। धन्यवाद दोस्तों आपका। इसी तरह आप हमारे साथ सहयोग करते रहिए, हम भी आपके साथ पूर्ण सहयोग रखेंगे, ठीक है ना। तो जो आज की वीडियो है इसके लाइक का टारगेट भी हम पचास लाइक का ही रखेंगे, तो जल्दी जल्दी से इसे कंप्लीट करिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा गया था, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन कब प्रारंभ किया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ तीन ईस्वी में। यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा। आपके लिए प्रश्न छोड़ देता हूँ कि जो सरस्वती पत्रिका है इसका प्रकाशन कब से स्टार्ट किया गया था, ठीक है, ये प्रश्न आपके लिए छोड़ देता हूँ। अगला प्रश्न है दो, भारत भारती के रचयिता का नाम बताइए। तो जो रचना है भारत भारती, इसके रचयिता का नाम आपको बताना है। तो ये हो जाएंगे विकल्प बी मैथिली शरण गुप्त। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। इनमें से कौन सी कृति मैथिली शरण गुप्त की नहीं है? तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से जो तीन विकल्प तो सही हो जाएंगे जो मैथिली शरण गुप्त के होंगे, पर एक नहीं होगा। तो वो कौन सा होगा? तो वो हो जाएगा विकल्प सी, हिमतरंगिनी। तो जो हिमतरंगिनी है ये मैथिली शरण गुप्त की रचना नहीं होगी, ये हो जाएगी आपकी माखनलाल चतुर्वेदी की, ठीक है। बाकी जो जयदत्त बद्ध होगी, साकेत होगी और यशोधरा होगी, ये तीनों ही रचनाएं मैथिली शरण गुप्त की हो जाएंगी। अगला प्रश्न है यहाँ पर चार इसमें पूछा गया है, इनमें से किसका संबंध चिरगांव झांसी से रहा है? तो जो चिरगांव झांसी से जिसका संबंध रहा है तो वो हो जाएंगे सियाराम शरण गुप्त। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। तो जो मैथिली शरण गुप्त है इनका संबंध भी चिरगांव से रहा है, ठीक है ना। सियाराम शरण गुप्त और मैथिली शरण गुप्त दोनों भाई भाई थे, ठीक है, इसका भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न पूछा गया है पांच, इन कृतियों को कृतिकार के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर एक तरफ कृति दी गई है और दूसरी तरफ कृतिकार, तो चलिए इनका सुमेलन कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये है द्वापर, तो ये बताना है द्वापर त्रिशूल किसकी रचनाएं होंगी। तो यहाँ पर नीचे और जो रसकलश और हिमतरंगिनी है किस किस की रचना है, तो चलिए इनका मिलान कर लेते हैं। तो जो द्वापर है ये हो जाएगी आपकी मैथिली शरण की रचना, मैथिली शरण गुप्त इनकी रचना हो जाएगी। उसके पश्चात है त्रिशूल तरंग, तो ये हो जाएगी गया प्रसाद शुक्ल स्नेही की रचना। इसके पश्चात है आपकी रसकलश, ये हरिऔध जी की रचना हो जाएगी। और जो हिमकिरीटिनी है तो ये हो जाएगी आपके माखनलाल चतुर्वेदी की रचना, ठीक है। समझ गए होंगे आप जो मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर सही कूट भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर से बता देता हूँ।
जो द्वापर है ये माखनलाल चतुर मैथिली शरण गुप्त की रचना हो जाएगी द्वापर। जो त्रिशूल तरंग है ये हो जाएगी गया प्रसाद शुक्ल स्नेही की रचना। आगे चलते हैं, आगे है यहाँ पर जो रस कलश है ये किसकी रचना होगी? तो ये हो जाएगी अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की। ठीक है, हिमकृतनी किसकी रचना हो जाएगी? तो ये हो जाएगी माखनलाल चतुर्वेदी की रचना। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं, ये है मैथिली शरण गुप्त किस युग के कवि माने जाते हैं? तो जो मैथिली शरण गुप्त थे ये माने जाते हैं द्विवेदी युग के कवि। ठीक है, आपको यहाँ पर द्विवेदी युग का समय बताना है, कितना रहा है द्विवेदी युग का समय। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी कृति रामनरेश त्रिपाठी की है? तो यहाँ पर कुछ रचना दी गई हैं, चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक ऐसी कृति होगी जो रामनरेश त्रिपाठी की होगी, उसका बताना हमने कौन सा होगा वो, तो वो हो जाएगा विकल्प बी स्वपन। जो स्वपन है ये रामनरेश त्रिपाठी की रचना होगी। ठीक है, यहाँ पर जो विकल्प डी है इसके बारे में आपको उन्हें बताना है कि जो प्रिय प्रवास है किसकी रचना मानी जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न है आठ, जिसको ना निज गौरव तथा निज देश का अभिमान वह नर नहीं पशु नीरा है और मृतक समान। तो जो ये प्रसिद्ध उक्ति है किस कवि की होगी, इसके बारे में आपने बताना है। तो ये हो जाएगी गया प्रसाद शुक्ल स्नेही जी की रचना। इसको कहीं नोट करिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है, अक्सर परीक्षा में ये पूछी जाती है। अगला प्रश्न है नौ, इनमें से कौन सी कृति को अंग्रेज सरकार ने देशभक्तिपूर्ण रचनाओं के लिए प्रतिबंधित कर दिया था? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा सी, भारत भारती। ये किसकी रचना है भारत भारती? मैथिली शरण गुप्त की रचना हो जाएगी ये। अगला प्रश्न है दस, अबला जीवन है तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में है पानी। ये काव्यकृति या काव्य पंक्ति किसकी है? ये यशोधरा नामक काव्य की ये पंक्ति हो जाएगी। ठीक है, और ये यशोधरा किसकी रचना होगी? तो ये हो जाएगी मैथिली शरण गुप्त की रचना। ठीक है, अगला प्रश्न है ग्यारह, साकेत की रचना का मूल उद्देश्य क्या था? तो जो प्रसिद्ध रचना है साकेत, इसका जो मूल उद्देश्य क्या था रचना का? तो ये था उर्मिला को महत्व देना। आपने देखा होगा, आपने बहुत बार ऐसी रचना देखी गई है जहाँ पर उर्मिला जी को उतना महत्व नहीं दिया जाता है। तो इसी को मद्देनजर रखकर मैथिली शरण गुप्त के द्वारा उर्मिला को महत्व देने के लिए इस रचना को रचा था। ठीक है, अगला प्रश्न बारह, त्याग बिना निष्प्राण प्रेम है, करो प्रेम पर प्राण निछावर। क्या पंक्ति है? त्याग बिना निष्प्राण प्रेम है, करो प्रेम पर प्राण निछावर। ये पंक्ति किस कवि की है? तो ये पंक्ति हो जाएगी विकल्प बी रामनरेश त्रिपाठी की। इंपॉर्टेंट पंक्ति है दोस्तों ये वाला, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है तेरह, हल्दी घाटी नामक काव्य के रचयिता इनमें से कौन होंगे? बहुत ही अच्छी दोस्तों ये वाली रचना, अगर अभी तक आपने इसके बारे में पढ़ा नहीं है या सुना नहीं है तो आप यूट्यूब में सर्च कीजिएगा मनोज मुंतशिर। जो मनोज मुंतशिर सर है, इन्होंने बहुत ही अच्छी तरह से इसकी व्याख्या की है हर एक पार्ट की। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा ए हो जाएगा, श्याम नारायण पांडे जी की रचना होगी हल्दी घाटी नामक महाकाव्य श्याम नारायण पांडे की।
अगला प्रश्न है चौदह, पुष्प की अभिलाषा नामक कविता का रचयिता कौन है? ये हो जाएंगे माखनलाल चतुर्वेदी। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यहाँ पर भी सुमेलित करने वाला प्रश्न है, तो चलिए सुमेलित कर लेते हैं। तो जो कश्मीर सुषमा है ये किसकी रचना हो जाएगी? श्रीधर पाठक की। ठीक है, उसके पश्चात है हिंडोला, ये किसकी रचना हो जाएगी? जगन्नाथ दास रत्नाकर की। फिर है हृदय तरंग, ये किसकी रचना हो जाएगी? तो ये हो जाएगी आपकी सत्यनारायण कविरत्न की। अंत में है जौहर, ये किसकी रचना होगी? तो ये हो जाएगी श्याम नारायण पांडे जी की रचना। ठीक है, यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा ए। फिर से मिलान कर लेते हैं, कश्मीर सुषमा श्रीधर पाठक जी की रचना होगी, हिंडोला जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना होगी, हृदय तरंग सत्यनारायण कविरत्न की रचना होगी और जौहर श्याम नारायण पांडे की रचना हो जाएगी। हाँ दोस्तों, यहाँ पर बता दूं आपको, अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम और WhatsApp Group के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप उनके साथ जुड़ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रदान किया जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो देखिएगा, यहाँ पर मैंने आपसे ये प्रश्न पूछा था और यहाँ पर प्रश्न आ गया है। ठीक है, जो सरस्वती पत्रिका थी इसका प्रकाशन कब प्रारंभ किया गया था? 1900 में प्रारंभ किया गया था। तो चलिए प्रश्न को कुछ और पूछ लेते हैं। प्रश्न ये होगा कि जो सरस्वती पत्रिका है इसके प्रथम प्रकाशक कौन थे? ठीक है, ये आपके लिए प्रश्न छोड़ देता हूँ। आगे है सत्रह, भारत भारती का प्रकाशन वर्ष कब हुआ था? तो ये हुआ था सन 1912 में। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। किसकी रचना है ये? मैथिली शरण गुप्त की रचना होगी ये वाली। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कवि सन 1886 से लेकर 1964 तक कार्यरत रहा है या उनका ये समय रहा है? तो ये हो जाएंगे मैथिली शरण गुप्त। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा।
अगला प्रश्न है उन्नीस, इसमें पूछा गया है खड़ी बोली हिंदी को काव्य भाषा के रूप में प्रतिष्ठित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से आपको एक सही विकल्प का चयन करना है। तो जो खड़ी बोली हिंदी को काव्य भाषा के रूप में प्रतिष्ठित किया था तो ये किया गया था आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी के द्वारा। ठीक है, यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, समस्या पूर्ति किस काल की कविता में प्रचलित थी? तो जो समस्या पूर्ति है एक समय था जब इसे अधिक तौर पर प्रयोग में लाया जाता था। ठीक है ना, तो बताना है कि वो कौन सा काल था। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा भारतेंदु युग। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस कवि को एक भारतीय आत्मा के उपनाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा माखनलाल चतुर्वेदी। ठीक है, अगला प्रश्न है बाईस, स्वदेशी कुंडल नामक काव्य संग्रह की रचना करने वाले कवि का नाम बताइए। तो ये हो जाएंगे विकल्प बी राय देवी प्रसाद पूर्ण। अगला प्रश्न है तेईस, इनमें से कौन सी रचना अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का की रचना नहीं होगी या इनके द्वारा नहीं लिखी गई है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी मृत्युंजय। जो मृत्युंजय है ये इनकी रचना नहीं होगी। बाकी रसकलश, चुभते चौबदे और प्रिय प्रवास ये तीनों ही इनकी रचनाएं हो जाएंगी। अगला प्रश्न है, झांसी की रानी शीर्षक कविता के रचयिता का नाम बताइए। तो ये हो जाएंगी विकल्प सी सुभद्रा कुमारी चौहान। सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है पच्चीस, प्रभा और प्रताप नामक पत्रिकाओं का संपादन किस कवि ने किया? तो जो ये दो पत्रिकाएं हैं प्रभा और प्रताप, इनका संपादन किया था बालकृष्ण शर्मा नवीन के द्वारा। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, इनमें से कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर की है? तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक रचना दिनकर जी की होगी, तो उसका नाम है रसवंती। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है सत्ताईस, कवासी के रचनाकार का नाम बताइए। तो जो रचना है कवासी, इसके रचनाकार हो जाएंगे बालकृष्ण शर्मा नवीन। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा, बालकृष्ण शर्मा नवीन की रचना हो जाएगी कवासी। ठीक है। अगला प्रश्न है, दिनकर जी के जो दिनकर जी हैं इन्होंने कामाध्यात्म का निरूपण किस कृति में किया है? तो ये किया गया है उर्वशी में। सही विकल्प यहाँ पर उर्वशी हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर उनतीस, इसमें एक तरफ कृति दी गई है और दूसरी तरफ कृतिकार का नाम। तो चलना है, हमने इसका मिलान करते हैं। तो चलिए मिलान करते हैं। जो हम विश्वाई जन्म के हैं ये किसकी रचना हो जाएगी? ये हो जाएगी बालकृष्ण शर्मा नवीन की। मौर्य विजय किसकी रचना हो जाएगी? ये हो जाएगी सियाराम शरण गुप्त की। पंचवटी किसकी रचना हो जाएगी? तो जो पंचवटी है ये हो जाएगी आपकी मैथिली शरण गुप्त की रचना। और कुरुक्षेत्र किसकी रचना हो जाएगी? तो ये हो जाएगी रामधारी सिंह दिनकर की। ठीक है, एक का यहाँ पर सी हो जाएगा, दो का यहाँ पर डी हो जाएगा, तीन का यहाँ पर बी हो जाएगा और चार का यहाँ पर ए हो जाएगा। ठीक है ना। रचनाओं को फिर से बता देता हूँ। हम विश्वाई जन्म के बालकृष्ण शर्मा नवीन, मौर्य विजय सियाराम शरण गुप्त, पंचवटी जो पंचवटी हो जाएगी मैथिली शरण गुप्त की और कुरुक्षेत्र रामधारी सिंह दिनकर की।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, इसमें पूछा गया है हल्दीघाटी नामक प्रबंध काव्य के रचयिता का नाम बताइए। तो जो हल्दीघाटी नामक प्रबंध काव्य है इसके रचनाकार हो जाएंगे श्याम नारायण पांडे। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कवि राष्ट्रीय चेतना का कवि नहीं है? तो ये हो जाएंगे विकल्प सी जगन्नाथ दास रत्नाकर। ठीक है, बाकी मैथिली शरण गुप्त, माखनलाल चतुर्वेदी, बालकृष्ण शर्मा नवीन, ये तीनों ही राष्ट्रीय चेतना के कवि माने जाते हैं। अगला प्रश्न है बत्तीस, द्विवेदी युग के उस कवि का नाम बताइए जिसने अपना समस्त काव्य ब्रजभाषा में लिखा था। तो जो द्विवेदी युग के ऐसे कवि हैं जिन्होंने अपनी समस्त साहित्य रचनाएं किस में लिखी थी? ब्रजभाषा में लिखी थी। तो इनका नाम हो जाएगा विकल्प सी जगन्नाथ दास रत्नाकर। अगला प्रश्न है तैंतीस, आधुनिक काल में लिखा गया खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा विकल्प बी प्रिय प्रवास। बी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है चौंतीस, महावीर प्रसाद द्विवेदी किस छद्म नाम से अपनी रचनाएं सरस्वती में छापते थे? तो ये छापते थे विकल्प बी भुजंग भूषण भट्टाचार्य। अगला प्रश्न है, इनमें से द्विवेदी मंडल का कौन सा कवि नहीं है? तो ये हो जाएंगे विकल्प डी बालकृष्ण शर्मा नवीन। बाकी मैथिली शरण गुप्त, हरिऔध जी और मुकुटधर पांडे ये तीनों ही द्विवेदी युग के कवि माने जाते हैं। आगे है, खड़ी बोली के उस महाकाव्य का नाम बताइए जिसमें राधा कृष्ण का युगानुरूप परिवर्तन कर दिया गया है। तो सही विकल्प हो जाएगा प्रिय प्रवास, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है, द्विवेदी युग का कौन सा कवि ब्रज कोकिल के नाम से भी जाना जाता है? ये हो जाएंगे सत्यनारायण कवि रतन। आगे है, इनमें से कौन सी कृति 1931 में प्रकाशित हुई थी? तो ये थी साकेत। किसकी है? गुप्त जी की रचना मानी जाती है साकेत। ठीक है, आगे है, इनमें से भ्रमरगीत परंपरा का ग्रंथ कौन सा नहीं है? तो ये हो जाएगा साकेत। ठीक है, बाकी प्रिय प्रवास, उद्धव शतक, भ्रमरदूत ये तीनों ही भ्रमरगीत परंपरा की रचनाएं मानी जाती हैं। अगला प्रश्न है चालीस, कश्मीर सुषमा नामक ग्रंथ के रचयिता का नाम बताइए। तो ये हो जाएंगे श्रीधर पाठक। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। आगे है, रोमानी भावबोध के कवियों को किस नाम से पुकारा जाता है? तो ये पुकारा जाता है स्वच्छंदतावादी कवि। सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है, गोल्डस्मिथ के डेजर्टेड विलेज का हिंदी अनुवाद उजड़ ग्राम नाम से किसने किया? तो ये किया गया था श्रीधर पाठक के द्वारा।
अगला प्रश्न पूछा गया है, इनमें से कौन सा क्या है, इनमें से कौन सी कृति मैथिली शरण गुप्त की नाट्य रचना है? तो ये हो जाएगी विकल्प बी, विकल्प ए तिलोत्तमा। जो तिलोत्तमा है ये नाट्य कृति मानी जाती है मैथिली शरण गुप्त की, ठीक है ना। आगे है, हिंदी का कौन सा कवि जकी उपनाम से उर्दू में कविता लिखता था? तो ये लिखते थे जगन्नाथ दास रत्नाकर। और इन्होंने किस भाषा का प्रयोग किया था? ब्रजभाषा का प्रयोग किया था। पर उर्दू में जब ये लिखते थे उस समय जकी उपनाम से लिखते थे, ठीक है ना। आगे है, सुकवि नामक पत्रिका का संपादन इनमें से कौन करता था? तो जो सुकवि नामक पत्रिका थी इसका संपादन किया गया था गया प्रसाद शुक्ल स्नेही के द्वारा। आगे है, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही जी राष्ट्रप्रेम की कविताएं किस उपनाम से लिखा करते थे? ये लिखा करते थे त्रिशूल उपनाम से। आगे है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने द्विवेदी युग के किस कवि को छायावाद का प्रवर्तक माना है? ये माना है मुकुटधर पांडे जी को। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। दोस्तों जहाँ पर भी आपको स्टार या बीवीआई मिलता है इसको ढंग से याद करना है, क्योंकि ये होते हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है ना। परीक्षा में आने की संभावनाएं इनकी बहुत ज़्यादा होती हैं। अगला प्रश्न है, एक तरफ कृति का नाम दिया गया है और दूसरी तरफ कृतिकार का नाम दिया गया है, इनका हमने मिलान करना है। तो चलिए मिलान कर लेते हैं। तो जो विष्णुप्रिया रचना हो जाएगी, किसकी होगी विष्णुप्रिया रचना? तो ये हो जाएगी मैथिली शरण गुप्त की। हिमकृतनी किसकी रचना हो जाएगी? माखनलाल चतुर्वेदी की। परशुराम की प्रतीक्षा रामधारी सिंह दिनकर की। हिंडोला जगन्नाथ दास रत्नाकर की, ठीक है ना। इस प्रकार से ये मिलान सुमेलित हो जाता है। रचना का फिर से बता देता हूँ, विष्णुप्रिया मैथिली शरण गुप्त की रचना होगी, हिमकृतनी माखन माखनलाल चतुर्वेदी की रचना होगी, परशुराम की प्रतीक्षा रामधारी सिंह दिनकर की रचना होगी और जो हिंडोला है जगन्नाथ दास रत्ना की रचना हो जाएगी। अगला प्रश्न है उनचास, इतिवृत्तात्मकता इनमें से किस युग की कविता की प्रमुख विशेषता है? तो ये थी द्विवेदी युग की प्रमुख विशेषता, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ से प्रश्न बनता है। आगे है पचास, द्विवेदी युगीन काव्य का एक अन्य नाम है, तो बताइए क्या नाम है उसका? तो ये था नवजागरण सुधार काल। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। तो ये नाम इस काव्य को किसने दिया था या इस युग को किसने दिया था? ये दिया गया था डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा। अगला प्रश्न है, छायावाद को स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह किस आलोचक ने कहा था? तो जो छायावाद को स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह कहा है डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा कहा गया है। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा।
आगे है छायावाद तत्वतः प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत है, डैश उसका मूल दर्शन सर्वात्मवाद है। ये परिभाषा किसके द्वारा दी गई थी? महा-, महादेवी वर्मा के द्वारा ये परिभाषा दी गई थी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। आगे है परमात्मा की छाया आत्मा में और आत्मा की छाया परमात्मा में पड़ने लगती है, यही छायावाद है। ये छायावाद के प्रति परिभाषा किसके द्वारा दी गई थी? ये दी गई थी रामकुमार वर्मा के द्वारा, और ये प्रश्न भी है मोस्ट इंपॉर्टेंट। आगे है जब वेदना के आधार पर स्वानुभूतिमयी अभिव्यक्ति होने लगी तब हिंदी में उसे छायावाद के नाम से अभिहित किया गया। तो ये कथन किसका है छायावाद के प्रति? जयशंकर प्रसाद जी का। ठीक है, अगला प्रश्न है छायावाद शब्द का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए। अगर कभी भी आपको ये वर्ड मिले छायावाद शब्द का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए, तो ये किसका कथन होगा? तो ये हो जाएगा सीधे सीधे आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है छायावाद के मूल में पाश्चात्य रहस्यवादी भावना अवश्य थी। इस श्रेणी की मूल प्रेरणा अंग्रेजी के रोमांटिक भावधारा की कविता से प्राप्त हुई थी। ये विचार किस आलोचक ने दिए थे? तो ये विचार दिए थे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा। तो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, याद रखिएगा। आगे है इनमें से कौन सी विशेषता छायावादी काव्य में नहीं है? तो ये है शोषण का विरोध। जो शोषण का विरोध छायावादी कवियों के द्वारा नहीं किया गया था। कोई कोई कवि था जिन्होंने किया था, पर अधिकतर ऐसे कवि थे जिन्होंने शोषण का विरोध नहीं किया था। ठीक है ना। और जो छायावादी काव्य की विशेषता थी उसे देख लेते हैं। रहस्यवादी भावना सभी में मिलती है। स्थूलता के स्थान पर सूक्ष्मता पर बल दिया गया था, सही है। अभिव्यंजना पद्धति में नवीनता, ये भी सही हो जाएगा। आगे है अट्ठावन, विदुर उर के मृदु भावों से तुम्हारा कर नित नव श्रृंगार, पूजता हूँ मैं तुम्हें कुमारी मूंद तुहरे दिग्द्वार। तो जो ये छायावादी पंक्तियां हैं किसके द्वारा कही गई हैं? तो ये कही गई हैं पंत जी के द्वारा। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है दिग जीवन जो पाता ही आया है विरोध, दिग साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध, उक्त पंक्तियां किस कवि की हैं? तो ये पंक्तियां हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। ये प्रश्न है मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, देखिए कहीं ना कहीं ये प्रश्न आपसे पूछा ही जाएगा। आगे है नारी तुम केवल श्रद्धा हो, पंक्ति किस छायावादी कवि की है? तो ये पंक्तियां हो जाएंगी प्रसाद जी की। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। आगे है छायावाद की समय सीमा क्या मानी जाती है? तो जो छायावाद की समय सीमा मानी जाती है 1918 से लेकर 1936 तक। सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। प्रश्न है इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है, इन कविताओं में से छायावाद का प्रारंभ किस कविता से मानना समीचीन है? तो ये हो जाएगा जूही की कली से। ठीक है, यहाँ पर सही विकल्प बी हो जाएगा। आपके लिए प्रश्न छोड़ देता हूँ, आपने बताना है कि जो जूही की कली है किसकी रचना होगी। ठीक है, इसका अवश्य बताइएगा उत्तर क्या होगा। अगला प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद की अंतिम कृति का नाम बताइए। तो जो दिए गए विकल्पों में जयशंकर प्रसाद की अंतिम कृति मानी जाती है तो वो हो जाएगी कामायनी। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कामायनी में कुल कितने सर्ग हैं? तो जो कामायनी है इसमें सर्गों की संख्या है पंद्रह। यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कामायनी का प्रकाशन वर्ष कब हुआ था? 1935 में हुआ था। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। आगे है, सुंगनी साहू घराने में किस छायावादी कवि का जन्म हुआ था? तो ये हुआ था जयशंकर प्रसाद जी का। सही विकल्प बी हो जाएगा। आगे है, प्रसाद के उस काव्य ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें जिसकी रचना पहले ब्रजभाषा में की गई थी किंतु बाद में उसे खड़ी बोली में भी रूपांतरित किया गया था। तो ये हो जाएगा प्रेम पथिक। सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रसाद द्वारा रचित विरह काव्य कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों ये वाला। तो जो प्रसाद द्वारा रचित विरह काव्य है तो ये हो जाएगा आंसू। सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कामायनी में किस दर्शन की अभिव्यक्ति हुई है? तो जो कामायनी है इसमें किस दर्शन की अभिव्यक्ति हुई है ये बताना है। तो ये हुई है शैव दर्शन की। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। आगे है, कामायनी के पात्र ईड़ा का प्रतीकार्थ क्या है? तो जो ईड़ा का प्रतीकार्थ होगा बुद्धि। सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगर आपने कामायनी को पढ़ा है ढंग से तो आपके लिए प्रश्न छोड़ देता हूँ, आपने बताना है मन किसका प्रतीकार्थ है, ठीक है ना, इसका उत्तर आप बताइएगा। अगला प्रश्न है, ले चल मुझे भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे, इस पंक्ति के आधार पर प्रसाद पर क्या आरोप लगाया गया था? तो सबसे पहले तो याद रखिएगा दोस्तों, ये पंक्ति जो है ले चल मुझे भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे, किसकी पंक्ति है? प्रसाद जी की पंक्ति है। तो इस पंक्ति के आधार पर प्रसाद जी पर एक आरोप लगाया जाता है। तो वो क्या आरोप था? तो यह था कि वे पलायनवादी होने वाले हैं या पलायनवादी सोच उनकी थी।
अगला प्रश्न है, अंबर पनघट में डूबो रही तारा घट उषा नागरी, पंक्ति किस कवि की है? प्रसाद जी की। आगे है, सरोज स्मृति नामक रचना किस कवि की है? निराला जी की। सी सही विकल्प हो जाएगा। राम की शक्ति पूजा का कथानक प्रतीक रूप में घोषित करता है, तो ये करता है सत्य की असत्य पर विजय अवश्य होती है। आगे है, निराला की जूही की कली कविता को किस पत्रिका ने अस्वीकृत कर दिया था छापने से? तो ये क्या था? सरस्वती पत्रिका ने। ए सही विकल्प हो जाएगा। तोड़ती पत्थर कविता का मूल स्वर क्या है? तो ये होगा प्रगतिवादी। किसकी कविता है तोड़ती पत्थर? निराला जी की। आगे है, महाप्राण किस छायावादी कवि के नाम से जुड़ता है? निराला जी के नाम से जुड़ता है। प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? पंत जी को। आपने बताना है पंत जी का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था। कविता करने की प्रेरणा मुझे सबसे पहले प्रकृति निरीक्षण से मिली, जिसका श्रेय मेरी जन्मभूमि कुर्मांचल प्रदेश को है। तो ये किस कवि का कथन है? जयशंकर प्रसाद, ए, माफ करना, सुमित्रा नंदन पंत का। आगे है, किस कवि के काव्य का क्रमिक विकास छायावाद, प्रगतिवाद एवं नवमानवतावाद के रूप में हुआ? पंत जी का। हिंदी में मधुकाव्य की रचना का श्रेय किसे जाता है? डॉक्टर बच्चन सिंह को। मधुकलश के रचनाकार का नाम बताइए। तो ये हो जाएंगे हरिवंश राय बच्चन।